हेलो दोस्तों, Sanskar Classes में आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे दोस्तों तैयार हो जाएं, आपके एग्जाम की डेट आ चुकी है। 28 अगस्त का आप लोगों का एग्जाम है, भूल कर भी मिस मत कर देना। एक महीने का टाइम है आप लोगों के पास, अगर जीतना है तो मेहनत कर दो आरंभ बढ़िया वाली। तो आज हम आप लोगों के लिए 25 बड़े ही दमदार क्वेश्चन लेकर आए हैं। अगर आप लोगों ने 20 क्वेश्चनों का भी जवाब सही दे दिया तो यकीन मानिए आपका सिलेक्शन श्योर है। तो ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं अपने प्रथम क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान में गोगा जी का मेला कहाँ पर लगता है? गोगा जी का जो मेला लगता है ये कहाँ पर लगता है? देखिए ये लगता है आपका गोगा मेड़ी के अंदर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लगा लेना है। राजस्थान में पत्थरमार होली के लिए प्रसिद्ध है, बताओ कौन सा जिला पत्थरमार होली के लिए प्रसिद्ध होगा? तो देखिए आपका जो बाड़मेर है ना, पत्थरमार होली के लिए घना प्रसिद्ध है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए, राजस्थान में लठमार होली मनाई जाती है। राजस्थान में जो लठमार होली मनाई जाती है ना, ये कहाँ पर मनाई जाती है? राजस्थान में लठमार होली मनाई जाती है महावीर जी। ऑप्शन नंबर क्या होगा? राइट आंसर होगा आपका ए आंसर, ठीक है। राजस्थान में मारवाड़ क्षेत्र में शीतलाष्टमी के दिन मनाई जाने वाला त्योहार का नाम बताओ। शीतलाष्टमी के दिन मनाए जाने वाला जो त्योहार है ना, उसके बारे में बताइएगा। देखिए बसंत महोत्सव होडला होगा, गोगा नवमी होगा या अंत चतुर्थी होगा? इसका आंसर होगा आपका हुडला, बिल्कुल सही कर लेना आपका हुडला है जो, ठीक है। राजस्थान में माता कुंडलिया का मेला, देखिए वैशाख सर्दी पूर्णिमा को लगता है। वैशाख जो सूर्य पूर्णिमा को लगता है ना, उसके बारे में देख लेना है। तो देखिए इसका हो जाएगा आपका रश्मि चित्तौड़गढ़, बिल्कुल सही कर लेना आपका Rashmi Chittorgarh is the right answer होगा आपका रश्मि चित्तौड़गढ़, ठीक है। राजस्थान में पोखरण के पास रामदेवरा में कौन सा मेला भरता है? पोखरण कहाँ पर है आपका? जैसलमेर के अंदर है। जो रामदेवरा का जो मेला भरता है ना, बिल्कुल सही होगा आपका रामदेव, रामदेवरा का मेला भरता है ना। रामदेवरा में कौन सा मेला? रामदेव जी का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में ब्यावर बादशाह मेले के लिए प्रसिद्ध है, तो बूंदी में कौन सा मेला प्रसिद्ध है? तो बताओ बूंदी के अंदर जो मेला प्रसिद्ध है उसके बारे में आपको बताना। बूंदी में बताओ भाई किसका लगता है बूंदी के अंदर है? तो देखिए आपका कजली तीज का मेला लगता है। कौन सी का? कजली तीज का मेला है ना। बूंदी के अंदर आपकी 84 खंभों की भी छतरी है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। राजस्थान की कला साहित्य एवं संस्कृति में सर्वाधिक योगदान है, बताओ भाई ब्राह्मणों का, राजपूतों का, जैनियों का या फिर भीलों का? आंसर बताइए। तो इसका आंसर क्या होगा? राजपूतों का, बिल्कुल सही कर लेना आपका ऑप्शन नंबर बी राजपूतों का। जो निम्नलिखित में से किस त्योहार का संबंध जैन धर्म से है? बताओ किस त्योहार का संबंध होगा जैन धर्म से? देखिए याद कर लेना आपका ईद उल जुहा का, होली का, पर्युषण का, या जगह आपका क्रिसमस डे का। नंबर नाइन का आंसर देख लेना है, बिल्कुल देखिए Paryushan is the right answer होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर दस का देख लेना है। राजस्थान में आदिवासियों का सबसे देखिए आस्था केंद्र जहां मेला लगता है, आस्था केंद्र जहां पर मेला लगता है। देखो इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन बताना। दूसरी बात मैं आपको बता देता हूं और क्लियर कर देता हूं, अगर आप लोग यकीन नहीं, अगर अभी आप लोग पढ़ोगे ना तब भी आपका सिलेक्शन है, लेकिन पढ़ोगे तो जो ठीक है। चलो तो देखिए नंबर दस का आंसर क्या होगा, वेनेसुर डूंगरपुर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा आपका वेनेसुर डूंगरपुर है जो ठीक है। राजस्थान में शारदा मंदिर कहाँ पर स्थित है? घबराओ मत, इन क्वेश्चनों को ध्यानपूर्वक देखो और कमेंट करते रहना। राजस्थान में शारदा मंदिर कहाँ पर है? पिलानी में, झालावाड़ में, बूंदी में या कोटा में? शारदा मंदिर आप लोगों का कहाँ पर है? ये आपका पिलानी के अंदर पड़ता है, ठीक है, बिल्कुल सही कर लेना पिलानी। राजस्थान में तीज का त्योहार मनाया जाता है। तीज का जो त्योहार मनाया जाता है ना, ये श्रावण शुक्ल तृतीय को कब मनाया जाता है? श्रावण शुक्ल तृतीय को मनाया जाता है। बिल्कुल सही कर लेना ऑप्शन नंबर बी, श्रावण शुक्ल तृतीय जो ठीक है। राजस्थान में रानी सती मेले के बारे में सत्य है, बताओ भाई रानी सती मेले के बारे में जो सत्य है ना उसके बारे में आप लोगों को बताना है। बताओ भाई जल्दी जल्दी क्या होने वाला है। इसका राइट आंसर क्या होगा? उपयुक्त कथन सत्य है, बिल्कुल सभी के सभी, ठीक है ना, घबराइएगा मत, बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान में ब्रह्मा जी के मंदिर के बारे में सही कथन है। देखिए ब्रह्मा जी का जो मंदिर है ना उसके बारे में सही कथन के बारे में बताओ क्या होने वाला, बताओ भाई सही कथन के बारे में कमेंट करके आप लोगों को बताना है, ठीक है, जल्दी जल्दी बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा। अरे लाडलो, उपयुक्त सभी इज द राइट आंसर. इसका निर्माण देखिए गोकुल चंद पारिक ने करवाया था, बिल्कुल। यह मंदिर पुष्कर में स्थित है और पुष्कर कहाँ पर है आपका? अजमेर के अंदर है, अजमेर के अंदर है जो, ठीक है, बिल्कुल। यहाँ पर चार भुजा वाले देखिए सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी की मूर्ति स्थापित की गई है, बिल्कुल ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों को लगा लेना है। अगला देखिएगा जो राजस्थान में किस स्थान पर दो सौ सतहत्तर फुट की ऊंची भगवान देखिए पद्म प्रभु की प्रतिमा स्थापित है। भगवान पद्म प्रभु की जो प्रतिमा स्थापित है ना वो हो जाएगा आपका देखिए Padampura is the right answer होगा आपका ऑप्शन नंबर बी पदमपुरा जो, ठीक है। अगला देखो राजस्थान में कौन से शिवालय में तीन स्व देखिए भू जो कि क्या आपका लिंग स्वय ब्रजमान है। नंबर देख लो सोलहवें का राइट आंसर देखिए नीलकंठ शिवालय बिल्कुल सही होगा आपका आंसर। कौन सा हो जाएगा? नीलकंठ शिवालय इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को छाप लेना है। अगला देखो राजस्थान में विश्वजीत गुरुकुल बनाया जा रहा है, क्या क्वेश्चन है। विश्वजीत जो गुरुकुल बनाया जा रहा है ना, ये होगा आपका पाली के अंदर, बिल्कुल सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी पाली, एकदम राइट आंसर होगा। पाली एक ऐसा जिला है जो राजस्थान के जो जिले हैं ना, उन्होंने आठ जिलों को स्पर्श करता है, मतलब छूता है, ठीक है। देखिए राज्य सरकार द्वारा एक अध्यादेश जारी कर किस मंदिर देखिए ट्रस्ट का अधिग्रहण कर लिया गया है, बताओ भाई इसके बारे में। आप लोग तो कमेंट कर नहीं रहे हो, लाइक और सब्सक्राइब भी अभी तक आप लोगों ने किया नहीं है तो कर दो जल्दी। देखिए स्वालिया जी का मंदिर देखिए ट्रस्ट चित्तौड़गढ़ का जो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आप लोगों का सही हो जाएगा, सांवलिया। चलिए राजस्थान में खजुराहो के समान देखिए काम क्रीड़ाओं के चित्रण के लिए प्रसिद्ध मंदिर समूह है। प्रसिद्ध जो मंदिर समूह है ना, कराडू का मंदिर समूह, बिल्कुल सही कर लेना है आप लोगों को। क्या हो जाएगा? कराडू का मंदिर समूह इज द राइट आंसर, ठीक है। अगला देखो, राजस्थान में किस स्थान पर किशन विलास मंदिर है? बताओ भाई किस स्थान पर किशन विलास मंदिर है? जयपुर में, कोटा में, भरतपुर में या अलवर के अंदर? कमेंट करो जल्दी जल्दी, आप लोग कमेंट करके तो बताओ, मजा तो तभी आएगा है लाडलो। चलिए तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आप लोगों को कर लेना है कोटा। अच्छा कोटा के अंदर ना आप लोगों को बता देता हूँ, कोटा के अंदर आपका जो दशहरा का मेला लगता है सबसे बड़ा, वो कोटा के अंदर ही लगता है वो जो, ठीक है। चलिए भाई देखिए बीसल देव की प्रेमिका राजमती कहाँ के शासक की पुत्री थी? राजमती के बारे में पूछा गया है। मारवाड़, मालवा, मंडोर या दिल्ली? अरे ये कहाँ की थी? ये आपकी मालवा की थी, मालवा। और मालवा कहाँ पर पड़ता है ये भी आप लोगों को कमेंट करके बताना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को छाप लेना है। देखिए दलपत विजय द्वारा रचित ग्रंथ खुमान रासो में मेवाड़ के किस शासक की उपलब्धियों का वर्णन हुआ है? मेवाड़ के किस शासकों की उपलब्धियों का क्या हुआ है? वर्णन हुआ है। इसके बारे में आप लोगों को देख लेना है ना, जल्दी बताओ राइट आंसर क्या होगा इसका? हो जाएगा आपका महाराजा राज सिंह, एकदम करेक्ट आंसर होगा आपका महाराजा राज सिंह। खुमान रासो ग्रंथ की रचना किसने की थी? अरे लाडलो, खुमान रासो ग्रंथ की रचना अरे दलपत विजय के जरिए की गई थी। खुमान रासो ग्रंथ की रचना दलपत विजय के जरिए, ठीक है। पृथ्वीराज विजय ग्रंथ की रचना, क्या क्या क्वेश्चन है भाई, वाह। देखिए पृथ्वीराज विजय जो ग्रंथ की रचना की गई थी किसके जरिए की गई थी? अरे ये की गई थी आपकी जयानक के जरिए ना। और पृथ्वीराज रासो ग्रंथ की रचना चंद्रवरदाई के जरिए की गई थी, ठीक है। बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं।
राजस्थान में बूंदी के देखिए महाराव राम सिंह के दरबारी कवि कौन थे? देखिए महाराव है ना, महाराव राम सिंह के जो दरबारी कवि थे ना, बताओ कौन थे? पद्मनाभ थे, सूर्यमल मिश्र थे, विजयदान देथा थे या ईस, या देखिए ईस रद होगा है ना। इसका आंसर क्या होगा? राइट आंसर देखिए बिल्कुल सही कर लेना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, अच्छा जी, ये क्वेश्चन को बताने से पहले आपको एक बात बताना मैं भूल गया, दोबारा आपको बता देता हूं। देखिए अब आपके पास टाइम कितना रहा है, थर्टी दिन आप लोगों के पास रहे, ये तो आपको पता है थर्टी दो प्लस मान लो, मतलब एक महीने का टाइम रहा है। इसलिए हम जो डेढ़ महीने से आप लोगों के लिए लगातार तैयारी कर रहा था मैं, वो आपका कंप्लीट हो गया पूर्ण। जो देखिए प्री डीएलएड परीक्षा दो BSTC 2023 के लिए बिल्कुल कंटेंट नया शानदार जो आपके एग्जाम में अंदर छपने वाला है। देखिए राजस्थान जीके के ऑल टॉपिक, जितने भी आपके टॉपिक है एमसीक्यू एकदम ऐसे ऐसे बनाए हैं जो हर बार एग्जाम में टपकते हैं, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, ठीक है। और प्लस में टेस्ट भी आपको दिए जाएंगे, टेस्ट भी आपको दिया जाएगा जो आपको यूज कर कर आप अपना सिलेक्शन श्योर कर सकेंगे। जिसमें देखिए ऑल टॉपिकों में भूगोल होगा, इतिहास होगा और कला संस्कृति होगा, ठीक है। उसके प्लस देखिए एक हजार क्वेश्चन आपके शिक्षण अभिरुचि के हैं और प्यारे बच्चों हिंदी के ऑल टॉपिक हैं भाई, ठीक है। बिल्कुल प्यारे बच्चों आप लोगों के लिए मैंने ये मेहनत कर कर तैयार किया था, बिल्कुल लाड लो। अब देखो ये मात्र मैंने आप लोगों के लिए इसकी शुल्क निन्यानवे रुपये रखी है। अगर ये आप लोगों को लेना है प्यारे बच्चों, अगर अभी से अगर इसे आप पढ़ लोगे तो यकीन मानिए आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकेगा, ठीक है। तो देखो अभी की अभी फोन पे गूगल पे जो भी चलाते हैं, ये नंबर है छियानवे अस्सी इक्यासी सत्तानवे अट्ठानवे, इस पर फोन पे कर कर गूगल पे कर कर उसके बाद स्क्रीनशॉट हमें भेज देनी है व्हाट्सएप ग्रुप पर, व्हाट्सएप नंबर पर भेज देनी है, इसी नंबर पे जो, ठीक है। हम आपको संग के संग प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है लाडलो। और इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन बताना। देखिए हाला झालरिया कुंड की रचना किसने की थी? जयानक ने, ईश्वरदास ने, सूर्यमल मिश्र ने और दलपत नाल ने, जो ठीक है। 26 का आंसर आप लोगों को देख लेना क्या होने वाला है 26 का, ठीक है लाडले बच्चों। तो 26 इज द राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, ठीक है। तो थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।